ड्राइविंग लाइसंस बनवाने के नीमों में बदलाव अब नहीं होगी ज़्यादा परिशानी नमश्कर दोस्तों ड्राइविंग लाइसंस बनवाने वालों को अब बार बार आटियों कारे काले जाने की जरूरत नहीं है नए नीमों के मुताविक अब लर्निंग लाइसेंस के लिए आउनलाइन आवेदन किया जा सकता है फीस और दूसरे दस्तावेजों को अपलोड करने का काम भी घर बैठे निपताया जा सकता है अगर आप ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने जा रहे हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद जरूरी है करोना काल और लगातार डिजिटल होते इंडिया के बीच केंद्रिये परिवहन मंत्रा लेके नर्देशों पर कई राजियों ने नए नियम लागू कर दिये हैं जिसके बाद अब अवेदन का त्रीका पहले के मुकाबले बदल गया साल 2021 की शुरूरात के साथ ही ड्राइविंग लाइसेंस के नए नियम उत्तर परदेश, बेहार मधे परदेश, राजस्थान और जहरखंट सहेत ज़्यादत राज्यों में लागू हो गए हैं नए नियमों के मुताविक लर्निंग लाइसेंस के लिए फीस जमा करने की विवस्ता में बदलाव कर दिया गया अब आनलाइन स्लोट बुक होते ही लर्निंग लाइसंस की फीस जमा करनी होती है और फीस जमा होते ही ड्राइविंग टेस्ट के लिए अगली तरीख आवेदक की सुविदा के हिसाब से मिल जाती है लाइसंस सभंदीत सेवाओं के लिए परिवहनवी भाग के वेबसाइट पर जाकर ड्राइविंग लाइसंस सेवाओं पर क्लिक करना होगा फॉर्म भरते समय आपको कुछ जानकरिया देनी होगी इसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस से सब्भंदीत दूसरे कागजातों को अपलोड भी करना होगा इसके बाद आवेदक को आटियों में सिर्फ आनलेन प्रीक्षा में भाग लेने के लिए ही जाना होगा इसमें भी 10 मिनट की प्रीक्षा में ट्रैफिक नीमों के बारे में 10 सवाल पुछे जाएंगे प्रीक्षा पास करने के लिए कम से कम 6 सवालों का सही जवाव देना होता है इसके बाद परिवहनवी भाग नीमा अनुसार आगे की कारवाई कर वेबसाइट पर जानकरी अपलोड कर देता है जिसका प्रिंट आउट आवेदक खुद भी ले सकता है दोस्तो अगर आपको हमारी जे जानकरी अच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं लाइक और शेयर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्यूंकि हम हर रोच ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धन्यावाद